योनी में ढीलापन कैसे आजाना है क्या होता है इसका कारण और आपको बिदा दूँ फिजिकल होने से नहीं होती है यूनी में ढीलापन यानि आपकी विजाइना जो टाइपनिस होती है वो फिजिकल होने या सेक्स करने से बिल्कुल भी नहीं होती है बहुत सारी लोग इस तो इसे हम confusion को आज दूर करेंगे Hello दोस्तों मैं हूँ आपकी दोस्तर पोस्ट आरोई और Always हमारी चैनल के साथ बने रही है जो है आरोई हल्थ के बहुत सारे नहीं नहीं और amazing help tips के लिए महिलाव के मेजाइना जो होती है वो कापी लची भी होती है नीचे में इसे ऐसा बनाए है कि यह एक elastic के तरह यानि के rubber की तरह होती है इसमें लचीला पन यानि इसकी माज पीषी या फिर मसल्स बिलकुल ही लचीली होती है जो open होती है और फिर सिकुर जाती है इसके विज़से इसके धीलापन होने का कारण बहुत कम हो जाता है आपको फिल्दा दू कि बहुत सारी लोग ये सोचते हैं कि बार बार जो है physical होने intimation के दौरान ये जो है काफी धीली हो जाती है एक इसका रीजन दोख हो सकता है सबसे पहला रीजन है बच्चे होने के बाद after birth of baby pregnancy के पाद जो है थोड़ी सी योनी लूज हो जाती है दूसरा रीजन हो सकता है बढ़ती उम्र के साथ बढ़ती उम्र के साथ अकर आप exercise बेर नहीं करती अपने आपको फिट नहीं रखती आपका वजन बहुत ज्यादा बढ़ रहा है तो फिर ये हो सकता है आपकी योनी यानि आपकी vagina की बूस होने का कारण की जो टूटता है और उसके बार काकी बार उसमें ब्लेडिंग होती है यही रिजन है कि जब काकी बार उसका साइज बढ़ सकता है यानि यह काफी बार खुली हो सकते हैं लेकिन इसके लिए आपको दो तीन चीज़े करनी होती है जिसके वज़े से यह काफी टाइट हो जाएगी और इसमें बिल्कुल भी खिचापन नहीं होगा और आप हमेशना फुटको हापी और बैटर फिल करेंगे वेज़ेना की लूजलेस को वाप परस कम करनी के लिए वाप से टाइट करनी के लिए आपको बहुत सारी चीज़े करनी होगी लेकिन उसमें से तीचार चीज़े इंपॉर्टन है जो मैं नेक्स्ट वीडियों बताऊंगे आज मैं आपको इतना हमीशा जो है खुद को जवाँ और यंग और हां वर्सिंग में से उसकर रहती है थांक्यू सो मच प्लीज हमीशा वाई चैनल को सपूट कीजिए स्टे फेट से हैपी विद आरुभी हेल्ट के थैंक्यू